मुझा दोश्टों एक बर जिस्टे आप सबसे मेरे यूटुब चैनल में दोश्टों ओज 14 जन्वरी है और आज है मकर संकरारती तो आपको और आपके पूरो परिवार को मेरे ऊचनल से मकर संकरारती के हर्दिक सुटामनाय धेर सारी बधाईया और हेपी मकर संकरारती ज़माने सचा आज कहीं चलते हैं और घूंते हैं तो लेही सुच पर गाइस मैं फाइनली निकल पड़ा और अभी फिलाल में एक पार्क आया हूँ दोस्तों जिसका नाम है कुसियार गाउ पार्क ये हाईवे के बगल में दोस्तों आप दे सकते हैं और यहां का ये बेग्राउंड सिन है इसे आप अच्छी तरह से पहचान सक हैं दोस्तों तो गाइस मैं जब यहां आया तो मुझे एक बात मालूम हुआ फिलाल ये पार्क परोना काल को लेकर के बंद है तो मैं वापस जाने के लिए गाईसी इसी सड़क से आया था और फिर यहां जाकर के मैं दोस्तों वापस जाने के लिए गाड़ी का वेट करने तो जब तक मैं बेट करता रहा दोस्तों तब तक मैंने देखा कि यहां पर बहुत सारे लोग आ रहे हैं और मायूस हो करके जा रहे हैं तो दोस्तों मैंने सोचा कि जानकारी ना होने के बज़ा से जैसे कि मैं वापस जा रहा हूं और ये सारे लोग जा रहे हैं उसी परकार और भी कितने नजाने लोग आएंगे और वापस जाएंगे तो यही सोच करके मैंने सोचा कि छोटी से इंफर्मेशन के लिए एक वीडियो बना देनी चाहिए ताकि जिनको मालूम हो जाए वो नहीं आएंगे तो यही सोच कर मैं आप लोग को जानकारी के लिए चोटा से वीडियो बना रहा हूँ अगर आप यहां आना चाहते हैं दोस्तों तो फिलाल मत आएए यह पार्क बंद है और जब यह कुल जाए तो आप लोग आएगा तो इसमें सुचना ठंगा हुआ है यही दोस्तों मैं आप लोग को दिखा देता हूँ और दोस्तों यहां पर देख लिए जो भी लोग भूमने के लिए आए थे वो उदास भू करके वापिस जा रहे हैं हम लोग तो पांच को मेंटर दूस आये थे तो ते परव दोस्तों परद लिए नोटीस चिफ्का दिया गया है इसलिए सब से निवाद ना कि इस ता यह पारद गूमने के लिए बंद आए करोना लेकर जा रहे हैं वापिस यहां भी देखिए यह लोग घुमने के लिए यहां पर आये थे और यह लोग भी अब वापिस जा रहे हैं तो फ्रेंड यहां पर सूचना लगा हुआ है आप पढ़ सकते हैं दोस्तों तो गाइस आपने नोटिस देख लिया इसमें जो लिखा है आपने पढ़ लिया तो फिलाल आप मत आये और जब यह पार्क खुल जाए तो जरूर आईए घूम करके जाए बहुत ही मजा आएगा दोस्तों और फिर भी आप इस पार्क को बहुत जादा मिस कर रहे हैं दोस् एक महिना पहले मैंने कुषियार गाव पार का ब्लोग अपलोड किया है तो आप जाए उस ब्लोग को बिजिट कीजिए आनन उठाइए और आई होप काईस यह वीडियो आपको हेल्फूल लगी होगी अगर वीडियो पसंद आई है दोस्तों तो लाइक कर दिजिए अपने